Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। रेडी स्टार्ट। सदा शिकायत करने वाले यह नहीं समझते कि कोई पद उनके स्वभाव, आकांक्षाओं, दक्षताओं और योग्यताओं के अनुरूप नहीं बनाया गया है। शिकायती प्रवृत्ति परिस्थितियों से तालमेल बैठाने की अक्षमता की सूचक है। दुनिया से उन्हें भी कम शिकायतें नहीं रहीं जिन्हें सब कुछ मिला। संयत कर्तव्यशील व्यक्ति जानता है कि समझदारी शिकायतें करने में नहीं, अपने कार्य में चित्त लगाने में है। अपने परिवेश और इर्द गिर्द की जिन जीवित और निर्जीव अस्मिताओं के बीच आप अधिकांश समय बिताते हैं, उन सबके प्रति आपके भावों, विचारों और प्रतिक्रियाओं से तय होता है कि आप जीवन में कितने संतुष्ट या अतृप्त, प्रसन्नचित्त या उदास, सफल या विफल रहेंगे। यों इतना संतुष्ट हो जाना कि अभिनव प्रयोग करने या नया सीखने की ललक खत्म हो जाए, उन्नति और समृद्धि को अवरुद्ध कर देगा और व्यक्ति जड़ हो जाएगा। संतुष्टि का स्वरूप इस प्रकार हो कि अवरोध और कठिनाइयाँ आपको विचलित या उद्विग्न न कर सकें। इन्हें जीवन पथ का अपरिहार्य पक्ष मानकर खुले मन से स्वीकार करें और अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर रहें। पैरा चेंज। वास्तव में दूसरों की शिकायतें ले जाना मूर्खता है। विकट या अप्रिय परिस्थिति में समाधान शिकायत करने से नहीं, बल्कि सही दिशा में ठोस कार्य से निकलेगा। प्रतिकूल स्थिति का सामना करने में स्वयं सक्षम व्यक्ति शिकायतें नहीं करते। पैरा चेंज। शिकायती मुद्रा सर्वप्रथम उस व्यक्ति के मन को दूषित करती है जो इस भाव को प्रश्रय देता है। फिर यही नकारात्मक भाव दूसरों तक पहुंचाकर वह वातावरण को दूषित करेगा।
शिकायतों के स्थान पर हृदय में सुखद प्रसंगों की प्रतिष्ठा की जाए तो जीवन सुखमय हो जाएगा। शिकायती स्वभाव वाला बाधाओं, अड़चनों में स्वयं को उलझाकर अकर्मण्य हो जाता है। वह अपनी ऊर्जा सकारात्मक दिशा में नहीं लगाता। शिकायतें करने में उसे वही आनंद मिलता है जो कर्मठ व्यक्ति को कर्मरत रहने में। स्टॉप।